तो हाई फ्रेंड्स वेलकाई चानल फैक्ट कनेशा तो दोस्तो प्राचिनकाल से ही शकुन अप्शकुन की मानता प्रचली थे आज भी अगर कुछ ऐसा होता है तो हम कहते है कि अप्शकुन हो गया किसी ना किसी काम को करते टाइम को छोटी मुटी गटना चरूर होती है अग दोस्तो जोतीश के अनुसार इन गटनाओं का सीधा सम्मन्ध भविशा से होता है जोतीश शासर के अनुसार जितनी भी गटनाय होती है वो किसी विवेक्ति के फायदे नुकसान सफलता और असफलता के बारे में बथा सकती है यही कारणे के वजों से चीक आने को बिली का रास्ता कट जाने को इन सारी बातों पर तो विश्वास रखते ही है तो दोस्तों हम सभी चाहते हैं कि हम अपने चीवन में हमेश्या सुप में रहे हमें कोई भी परिशानी ना हो तो हम ऐसे उपाय अपनाने लगते हैं जिससे कि आपको हर समस्या से निजात मिल जाए वासु किसी ना किसी बात का संकित अविश्य मिलता है जैसे कि हाथ से किसी बर्दर का चूटना या फिर काच का तूटना या फिर दूद का उबालना तो दोस्तों और इसी तरह घर में चुवे का निकालना जिहां दोस्तों घर में बहुत सारे चुवे निकल आते हैं तो यह हमारे करते हैं वीडियो से तो दोस्तों घर में चुओं की तादात बढ़ने को कोई लोग अच्छा मानते है और कहीं लोग उसे बूरे संखेत के तोर बहुत देखते हैं तो दोस्तों मानना था कि अनुसार घर में काले चुहा की संक्या आधिक हो जाती है वहाँ किसी परिशानी से अचानक से होने का संदेया रहता है वह यह भी माना जाता है कि चुहे हमारी घर की स्थांत्त को धीरी-धीरी कुंतरकर खाट जाते है और यदि घर में काले रंग के चुवे बहुत आधिक तादाद में दीन और राद बर गोंते रहते हो तो समझ लेजिए किसी रोग या शत्रु का आकरमन होने वाला हो तो दोस्तों वास्तुशासर के अनुफसार चुहा नकरात्मक और अध्यानी शक्तियों का प्रतिक माना चाता है वही चुहों की मोजुदकी से घर परिवार के लोगों की बुद्धी का विनाश हो चाता है यदि आप किसी खासकारे के लिए घर से निकल रहे हो और ठीक उसी समय आपके सामने से चुहा निकल चाए और चुहा आपका रास्ता काटते तो इसे शूप संक्यत नहीं माना चाता है जिस तरह का अशुपता का त्रारक माना चाता है उसी तरह जंजुरदरा के घर में आने को बहुती शूप माना चाता है कहता है जिस घर में जंजुरदरा घुनती है वहां लक्षमी के रुद्धी होती है लेकिन चुहा तो गनपती का वान है तो उसे मारना भी गलत होता है चुहो को प्रवाव स्थीर रहता है और जब आपके घर में चिवह आने लगे तो आप समझ जाईए कि कुछ अनिष्ट होने वाला है तो दोस्तों चिवह के आशुप्रवाव से बचने के लिए गंपदी बपा को मोदक का भोक अविश्य लगाए और घर में 50 ग्र्याम फिटकरी का पड़ा रख दे इस उपाई से वस्तुदोश का भी शमन होता है तो दोस्तों इस तरह उड़के दाए पेर का नाकून घर में रखने से चुओ का सदा के लिए आपके घर से बाहर भाग जाते है इसके अलवा गनेश जी का चित्र घर में स्तापित करने से पहले ध्यान रख तो आपके जीवन में कभी कोई परिशानी नहीं आएंगी तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लागाओ तो लाइक चेर कमेंट चलूर कीजेगा और कमेंट बॉक्स में जय गंदपति बप्पा मूरिया या वश लिखेगा धन्यवाद